देश के संसाधनों पर पहला हग माइनोरिटी का है अलप संख्यकों का है और उसमें भी मुसलमानों का है अब कॉंग्रेस कह रही हैं कि आबाई आबादी तै करेगी कि पहला का हग किसका होगा यानि क्या अब अलप संख्यकों का हग कॉंग्रेस कम करना चाहती है क्या आबादी के हिसाब से ही अपताय होने वाला है तो पहला हग किसका होगा भई किसका होगा आबादी किसकी ज़्यादा है या आबादी के हिसाब से हग मिलेगा क्या तो क्या आलपसक्यलिंकों को गॉंग्रेस हटाना चाहती है क्या कल से कॉंग्रेस ने एक अलग लाप आरफना शुरू कर दिया है ये कॉंग्रेस के नियता कहते हैं जितनी आबादी उतना हक मैं कहता हूँ इस देश में अगर सबसे बड़ी कोई आबादी है तो वो आबादी गरीब है और इसलिए मेरे लिए गरीब ही सबसे बड़ी आबादी है और गरीब का कल्यान यही मेरा मकसद है मैं सोच रहा था कि पूर्व प्रधान मंतरी मनमोंसी जी क्या सोच रहे होंगे भारत के पूर्व प्रधान मंतरी मनमोंसी जी तो कहा करते थे कि देश के संसाधनों पर पहला हक माइनोरिटी का है अलप संख्यकों का है और उसमें भी मुसलमानों का है अब कॉंग्रेस कह रही हैं कि आबाई आबादी तय करेगी कि फहला का हग किसका होगा यानि क्या अब अलप संख्यको का हग कॉंग्रेस कम करना चाहती है क्या और आबादी के ही अहसाब से ही अपटय होने वाला है हैं तो पहला हग किसका होगा भै किसका होगा आबादी किसकी ज्यादा है किसका हग होगा जेना कंग्रेज वाले पश्ता करें किया आबादी के हिसाब्स हग मिलेगा सबसे बड़ी आबादी वाले हिंदू अब आगे बढ़कर अपने सारे हग ले ले क्या मेरे परिवार जनौ मैं पिछले काफी समय से कह रहा हूं और फिर आज दोरा रहा हूं कि कॉंग्रेस पार्टी को अब कॉंग्रेस के लोग नहीं चला रहें कॉंग्रेस के बड़े-बड़े नेता मुँपे ताला लगा के बैटे है न उनको पूछा जाता है न वो ये सब देख करके बोलने की हिम्मत करते हैं अब तो कॉंग्रेस को आउट्सोर्च कर दिया गया है कॉंग्रेस को अब ऐसे लोग चला रहे हैं परदे के पिछे लोग ऐसी कमाल कर रहे हैं ऐसे खेल खेल रहे हैं जो देश विरोधी ताकतों से मिले हुए है